रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किये जाने वाले विशेवस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुत करता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्यान एवं सकारात्मक्ता को आगे बढ़ाना। रेडियो खांची 90.4 FM हम सब का रेडियो पर आप सभी का स्वागत है। मैं स्केल दास, I am a faculty of CPPS in Ranchi University. Today, I am going to discuss some tricks of problems based on ages. This is most important session. This session is beneficial for all the CPPS students and for all those students who are preparing for competitive exam. Dear students, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, problems based on age, आयू शमन्धी प्रश्न. तो आज की session में हम लोग आयू समन्धी प्रश्न समन्धित कुछ most important tricks and technique को समझेंगे, जो कि आपके upcoming exam, SSC, CGL, LDC, CPO, RRB, NTPC and bank और वो शभी exam जिसमें भी maths से related question पुछा जाता है, के लिए most important session आज का होगा. तो चलिए start करते हैं आज का session. The most important tricks आज के session का first है कि यदि A तथा B की आयू का अनपात X अनपात Y हो, तथा उनकी आयू का योग T वर्स हो, तो A की आयू X by X plus Y into T वर्स होगा, B की आयू Y by X plus Y into T वर्स होगा, A तथा B की आयू में अन्तर, अगर पुछेगा, तो वो X minus Y by X plus Y into T वर्स होगा. Dear friends, question में क्या गिविन है कि यदि if A and B का जो एक age का ratio है, वो X और Y दिया हुआ है, age का ratio, और उनका जो age का sum है, वो T वर्स दिया हुआ है, तो A का जो age होगा, वो X by X plus Y into T होगा, B का जो age होगा, वो Y by X plus Y into T होगा, और A और B का जो age का difference होगा, वो होगा, X minus Y, Y, X plus Y into T. यहाँ पर ध्यान देने बाली बात यह है, कि X और Y मेंसे, जो बड़ा हो, उनमें से छोटा को घटा देते हैं, है ना, यहाँ कि X minus Y यह कर रहे हैं, यह Y minus X करेंगे, जो बड़ा रहेगा, उसमें से माइनस करेंगे, है ना, क्योंकि age को माइनस में तो represent करेंगे नहीं, है ना, इसलिए जो बड़ा होगा, उसमें से माइनस करेंगे, चलिए, एक example के help से इस trick को समझते हैं, यह इतना important trick है, और यह इतना many times repeated trick है, कि आगर आप इस trick को योज कीजिएगा, तो within 5 to 10 seconds, आप आसानी से exam में आंसर कर सकते हैं, तो question है, कि मनीश तथा किसले की वर्तमान आयू का अनुपाद 5 अनुपाद 4 है, तथा उनकी आयू का योग 54 वर्स है, 54 years, तो मनीश तथा किसले की वर्तमान आयू क्या होगी, तो dear evidence, मनीश की वर्तमान आयू हो जाएगी, x by x plus y into t, यानि कि 5 by 5 plus 4 into 54, यानि कि 30 years, solve करने पे आपको मिलेगा, 5 by 9 into 54 करेंगे, तो 30 years मनीश का परजेंटेज निकल जाएगा, और अगर आपसे पूछा है, किसले की वर्तमान आयू बताईए, किसले का परजेंटेज बताईए, तो वहाँ पर भी same करेंगे, y by x plus y into t, यानि कि 4 by 5 plus 4 into 54, यानि कि 4 by 9 into 54, 24 years आपका किसले का वर्तमान आयू निकल जाएगा, अगर आपको इसी केस में, इसी तरह का कोश्चन में अगर डिफरेंस पूछता है, for example, अगर कोश्चन पूछ रहा है आपसे, कि जै तथा उसके पुत्र की आयू का अनुपाद 7 अनुपाद 3 है, यदि उनके आयू को योग 80 वर्ष हो, तो उनके आयू का अंतर क्या है, जै तथा उसके पुत्र की आयू का अंतर निकलना आपको, तो आयू का अंतर कैसे निकालेंगे, तो 7 x minus y by x plus y into t कर देंगे, है ना, यनिकि 7 minus 3 by 7 plus 3 into 80 कर देंगे, है ना, 7 minus 3, 5 by 10 into 80, 7 minus 3, 4 by 10 into 80 करेंगे, 32 येर्ष आपका राइट अंसर हो जाएगा, ना, मूब टू नेक्स्ट ट्रिक, यदि ए तथा बी की आयू में x अनुपाद तो y का अनुपाद हो, तथा उनकी आयू में t वर्स का अंतर हो, इससे पहले वाले ट्रिक में सम दिया हुआ था, आयू का योग t वर्स था, अब ये t वर्स का डिफरेंस हो, तो एक की आयू जो होगा, वो x by x minus y into t होगा, वहाँ पर देखें, सम था, तो x plus y लिये थे, यहाँ पर डिफरेंस लेंगे, एक की आयू यानि एक का एज जो होगा, वो x by x minus y into t होगा, b का जो एज होगा, वो हो जाएगा y by x minus y into t, और जो आपका योग होगा, ए तथा बी की आयू का योग अगर पुछेगा, तो वो हो जाएगा x plus y by x minus y into t, यानि कि first trick और इस trick में जो difference है, वो basically plus minus का difference है, है ना, इसके अलावा कुछ भी difference नहीं है, आप easily correlate करके इस trick को याद रख सकते हैं, चलिए, एक example के help से इस trick को समझते हैं, एक example है कि यदि ए तथा बी की आयू में पांच अनुपाथ 4 का अनुपाथ हो, तथा उसकी आयू में 4 वर्स का अन्तर हो, तब ए की आयू, बी की आयू, तथा उनकी आयू का योग क्या होगा, दिए evidence, ए की आयू का योग कैसे निकालेंगे, तब ए की आयू हो जागा, एकस बाई, एकस माईनस वाई इंटो टी, यानि की 5 इज टू 4 जो रेशियो था, तब 5 बाई 5 माईनस 4 इंटो 4 कर देंगे, तब हमारा ए का एज निकल जागा 20, और बी का एज अगर निकालना अब रहेगा, तो same to same, y बाई x माईनस y इंटो t करेंगे, तब 5 इज टू 4 में y का वहलू 4 है, x का वहलू 5 है, तो 4 बाई 5 माईनस 4 इंटो 4 कर देंगे, this is equal to 16, क्योंकि जो हमारा t है, वो 4 years है, है ना, उनकी आयू में 4 वर्स का अंतर है, तो t है पर difference को इंडिकेट करता, जो कि 4 है, तो 4 बाई 5 माईनस 4 इंटो 4 कर देंगे, 16 years जो है b का age निकाल जाएगा, और a तथा b की आयू का योग निकालना रहेगा, तो यह हम लोगों का हो जाएगा, x प्लस y by x माईनस y इंटो t, यहनि कि 5 प्लस 4 by 5 माईनस 4 इंटो 4, this is equal to 36 years, यहनि कि 36 years इस question का right answer हो जाएगा, sum of a and b. Now, third trick of this session, यदि T वर्स पहले, पिता की आयू, पुत्र के आयू की x गुनी थी, यदि वर्तमान में, पिता की आयू, पुत्र की आयू शे y गुनी हो, तब पुत्र की आयू equal to t into x minus 1 by x minus y, और पिता की आयू equal to t into x minus 1 by x minus y into y, अईए अब इस trick को एक example के help से समझते हैं, 18 वर्स पुर्व, एक वेक्ती की आयू, उसके पुत्र की आयू से थिगुनी थी, वर्तमान में वेक्ती की आयू, पुत्र की आयू से थिगुनी हैं, पिता तथा पुत्र के वर्तमान आयू क्या होगा, पुत्र की आयू equal to हो जाएगा t into x minus 1 by x minus y तिहाँ पर t का value 18 है और x minus 1 के place पे हम लोग 3 minus 1 by x minus y के place पे 3 minus 2 put करेंगे यानि कि 18 into 3 minus 1 by 3 minus 2 और solve करने पे आपको value मिलेगा 18 into 2 by 1 यानि कि 36 years पुत्र की आयू 36 years आ जाएगा आपसे इस question ने पुछा है पिता की आयू बताईए तो पिता की आयू कैसे निकालेंगे तो पिता की आयू equal to t into x minus 1 by x minus y into y होता है तो 18 into 3 minus 1 by 3 minus 2 into 2 कर देंगे यानि कि 18 into 4 72 years इस question का right answer हो जाएगा now move to trick number 4 trick number 4 है कि यदी वर्तमान में पिता की आयू पुत्र की आयू की y गुनी है तो t वर्स बाद पिता की आयू पुत्र की आयू की x गुनी हो जाएगी तब पुत्र की आयू t into x minus 1 by y minus x होगा और पिता की आयू t into x minus 1 by y minus x into y हो जाएगा आई ये एक example के help से इस trick को समझते हैं पिता की आयू example है कि पिता की आयू पुत्र की आयू की 5 गुनी है दस वर्स बाद पिता की आयू पुत्र की आयू की तिगुनी हो जाएगी तो पिता था पुत्र की वर्तमान आयू क्या होगा तो पुत्र की आयू evidence होगा t into x minus 1 by y minus x यानि कि 10 into 3 minus 1 by 5 minus 3 इसको solve करने पे आपको 10 years आजाएगा यानि कि पुत्र की आयू 10 years हो जाएगा और पिता की आयू निकालने के लिए आपको t into x minus 1 by y minus x into y करना पड़ेगा जहां पर पिता की आयू में t आपका 10 हो जाएगा x के प्लेस पे 3 पुट कर दीजिए और y के प्लेस पे 5 पुट कर दीजिए यानि कि पिता की आयू में के केस में equation बनेगा 10 into 3 minus 1 by 5 minus 3 into y y कर दो 5 है इंटो 5 कर दीजिएगा तो 10 into 2 by 2 into 5 करने पे solve करने पे आपको 50 years answer आजाएगा यानि कि पुत्र की आयू 10 वर्स हो जाएगा और पिता की आयू 50 वर्स होगा तो dear evidence आज के session में हम लोग कुछ most important questions problems on age पर based देखें जो की आपके अपकमी exam के point of vision most important है ये सभी tricks पर based question हमेशा से exam में आते रहा है तो आपके अपकमी exam में भी आने की इसकी पूर्ण संभावना है तो अगर आप इस type के tricks को practice कीजिएगा और इस type of questions आएगा तो बहुत ही कम समय में आप exam में question को solve कर सकते है तो dear evidence लगातार practice करते रहिए घर में रहिए, स्वस्त रहिए और अगर किसी भी प्रकार का problem आ रहा है कोई भी question में dot हो रहा है है ना तो उसे आप हमें comment में जोर बताईए Thank you very much evidence Keep on practice, stay at home